नमस्कार, मैं अंकित स्वागत करता हूं आप सभी का Times of Light government job YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको Digital India Corporation की तरफ से जो भर्ती आई हुई है उसके बारे में बताने वाला हूं कि इसमें कितनी vacancy रहेगी, कौन सी पोस्ट रहने वाली है और आप कब से कब तक अप्लाई कर सकते हैं, फीस वगैरह कितनी मांगी गई है और इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहने वाला है, एज लिमिट क्या रहेगी अप्लाई करने के लिए, इन सभी के बारे में आपको जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों, इस वीडियो को ज़रूर अंत तक देखिएगा और साथ में अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों, नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को जल्दी से दबा लीजिए ताकि आप तक जॉब्स की अपकमिंग नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, बात करते हैं इस नोटिफिकेशन की। तो यह भर्ती जो है Digital India Corporation की तरफ से यह भर्ती रहने वाली है, जिसमें टोटल vacancy जो है ट्वेंटी vacancy हैगी टोटल, और इसमें पोस्ट का नाम जो है young professional की पोजीशन रहने वाली, जिसमें आप जो है इस फॉर्म को ऑनलाइन मीडियम में अप्लाई कर सकते हैं, मेल फीमेल दोनों। और इसकी सैलरी जो है साठ हज़ार रुपये पर मंथ जो है सैलरी रहने वाली है। इसको इसकी जॉब लोकेशन जो है दिल्ली में रहेगी और इसमें कैंडिडेट की एज लिमिट जो है थर्टी टू एज लिमिट रहनी चाहिए। और इसका सिलेक्शन प्रोसेस जो है इसमें केवल जो है इंटरव्यू रहने वाला, इसमें कोई भी एग्ज़ाम वगैरह नहीं रहने वाला। इसमें बात करें कि फ़ीस की, तो इसमें जो फीस वगैरह कुछ भी नहीं लगने वाला है। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसमें BE /BTech अगर आपने किया है तो अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आपने टू ईयर का पीजी डिप्लोमा कर रखा है मैनेजमेंट, या फिर आपने एलएलबी कर रखी है, या फिर सीए, या फिर आपने ICWA कर रखा है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आपने जो है मास्टर डिग्री कर रखी है in cyber security, cyber law वगैरह से तो भी अप्लाई कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, इसमें जो है मिनिमम आपके पास जो है वन ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। बात करते हैं इसकी इंपॉर्टेंट डेट की, तो ये जो है फ्रेंड्स ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है फॉर्म अप्लाई करना और आप जो है इसको छब्बीस मार्च तक जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो इसकी बात करते हैं डिटेल वेबसाइट की, तो इसमें जो है आप जो है W W D I C dot G O V dot in पर जाके इसका नोटिफिकेशन देख सकते हैं, या फिर आप जो है Telegram channel पर जाके इसका फुल नोटिफिकेशन ज़रूर पढ़ लीजिएगा। उसमें नीचे दिया गया है यह वाला लिंक, इस पर जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, Telegram channel पर जाकर ज़रूर पढ़ लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं ऐसी इन्फॉर्मेशन vacancy के साथ। तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबा लीजिएगा। तो मिलते हैं किसी अन्य भर्ती में। Thank you.